Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं criticism of Marshallian approach to consumer surplus. कल हमने डिस्कस किया था marshall के अप्रोच के बारे में कि Consumer Surplus को लेकर उन्होंने क्या-क्या अप्रोचेज आपको दिए हैं। उसके साथ ही कुछ ऐसे इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने इस चीज़ को क्या है क्रिटिसाइज़ किया है, तो इसके क्या-क्या Criticism हो सकते हैं ये हम पढ़ेंगे। इकोनॉमिस्ट, ये इकोनॉमिस्ट के नाम दिए गए हैं निकलसन, डेवनपोर्ट, हिक्स, एलन, यूलसी गोबी। इन्होंने क्या है इस कंसेप्ट को क्रिटिसाइज़ किया है। तो सबसे पहली चीज़ क्या आती है Criticism की? अब आपको पता है कि जो marshall का कंसेप्ट है वो यूटिलिटी एनालिसिस पे बेस्ड है। यूटिलिटी एनालिसिस में क्या लेते थे? Cardinal measurement. लेकिन रियल लाइफ में क्या है कि हम Cardinal Measurement में मेज़र नहीं कर सकते हैं यूटिलिटी को, क्योंकि हम ये नहीं बता सकते कि मतलब 1 2 3 4 नंबर्स में यूटिलिटी को मेज़र नहीं किया जा सकता। तो ये काफ़ी सारे इकोनॉमिस्ट ने Cardinal Measurement वाले अप्रोच को क्या है नकारा है और वो कहते हैं कि Cardinal Measurement पॉसिबल नहीं है रियल लाइफ में। तो सबसे पहला Criticism ये हो गया। सेकंड है गुड्स आर नॉट इंडिपेंडेंट। इस चीज़ में हम एक कंसेप्ट लेकर चले थे कि जो गुड्स हैं वो क्या है इंडिपेंडेंट है, एक दूसरे से आज़ाद हैं, बिल्कुल एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करती। लेकिन ये चीज़ भी क्या है गलत है, क्योंकि कुछ ऐसी गुड्स होती हैं या गुड्स की डिमांड होती है जो किसी दूसरे गुड पर निर्भर करती है। फॉर एग्जांपल सब्सटीट्यूट या कॉम्प्लीमेंट्री आइटम्स हो गए, वो एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। तो इस वजह से क्या है जो गुड्स हमारी है वो कभी भी इंडिपेंडेंट नहीं हो सकती, ये एक दूसरे पे डिपेंड करती है। तो उन्होंने इग्नोर किया है इस कंसेप्ट को। Third one is ignores income effect. अब इनकम इफेक्ट को भी इग्नोर किया है, क्योंकि हमने पढ़ा था अजम्पशंस में कि वो लेकर चले थे आपकी इनकम, कस्टम, टेस्ट, हैबिट्स, ये सारी चीज़ें क्या रहेंगी, कांस्टेंट रहेंगी। लेकिन क्या है ये रियल लाइफ में ऐसा बिल्कुल नहीं हो पाता, जो हमारा इनकम है वो कभी कांस्टेंट नहीं रह पाती है। तो इन्होंने जो इनकम इफेक्ट है ना Consumer Surplus को ढूँढने के लिए, इनकम का भी बहुत पीछे से इफेक्ट होता है, तो इस चीज़ को उन्होंने इग्नोर कर दिया है। तो ये आपका थर्ड Criticism हो जाएगा। Next thing is marginal utility of money does not remain constant. जो इसमें अजम्पशन ली गई थी कि Marginal Utility of money क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, वो अजम्पशन भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो Marginal Utility होती है मनी की वो कभी भी कांस्टेंट नहीं होती है। जो हम स्पेंड करवाते हैं मनी, एक उसका एडिशनल पार्ट स्पेंड करवाते हैं, उसके जो मिलती है यूटिलिटी मिलती है वो कभी कांस्टेंट नहीं रहती है, बल्कि वो ज़्यादातर क्या है डिमिनिशेस वे में जाती है। तो वो कभी भी कांस्टेंट नहीं रहती और चेंज होती रहती है। तो हम ये नहीं ले सकते कि जो आपकी Marginal Utility मनी होगी वो कांस्टेंट रहेगी। फिफ्थ वन सब्सटीट्यूट, ये हम पहले भी डिस्कस कर चु-, कर चुके हैं कि ये रॉन्ग है अज्यूम करना कि सब्सटीट्यूट अवेलेबल ही नहीं है।
इस कंसेप्ट ने माना था कि सब्सटीट्यूट गुड अवेलेबल नहीं है, लेकिन क्या होता है, ये रॉन्ग कंसेप्ट है। रियल लाइफ में फॉर एग्जांपल टी कॉफ़ी हमने सब्सटीट्यूट आइटम्स के बारे में पढ़ा है कि एक का प्राइस बढ़ जाए तो लोग दूसरी तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, उसके सब्सटीट्यूट लेना शुरू कर देते हैं। कोक एंड पेप्सी हो गया, ये ऐसे क्लोज सब्सटीट्यूट देखने को मिल जाते हैं। Sixth one, article of distinction. जो आपके आर्टिकल्स होते हैं जैसे कि डायमंड, ज्वेलरी, पेंटिंग्स हो गया, तो उसमें हम क्या है Consumer Surplus को मेज़र नहीं करवा पाते, क्योंकि ये आर्टिकल्स ऐसे होते हैं जिनका प्राइस क्या है बहुत ज़्यादा होता है, तब भी इनकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है। ये आर्टिकल्स ऐसे हैं तो इसमें Consumer Surplus को ढूंढ पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये हम कह सकते हैं कि इसको हम लोग Consumer Surplus को ढूंढ ही नहीं पाते, क्योंकि कंज्यूमर क्या है इनके लिए बहुत ज़्यादा विलिंग होता है पे करने के लिए, हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा पैसा इन पे लगाना चाहता होता है, तो इसमें Consumer Surplus ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जो आर्टिकल्स ऑफ Distinction है इनमें कहीं भी हम लोग कंज्यूमर के सरप्लस को नहीं ढूंढ सकते हैं। Next thing is infinite consumer surplus. अब कई चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे इनफाइनाइट Consumer Surplus देखने को मिलता है, मतलब इस कंसेप्ट ने अच्छे से उसको बताया नहीं है। To satisfy necessities of life और कन्वेंशनल नेसेसिटीज़। कन्वेंशनल का मतलब क्या होता है, जो आपके ट्रेडिशनल रीति रिवाज है, कस्टम्स है, जैसे कि दहेज प्रथा है, ये चीज़ में Consumer Surplus को हम लोग ढूंढ नहीं पाते हैं। एक consumer will be willing to part with all its wealth. कहते हैं दहेज प्रथा को सामने रखते हुए एक जो कंज्यूमर है ना, वो अपनी सारी की सारी वेल्थ, अपना सारा पैसा, सारी ज़मीन और भी कई चीज़ें हैं, सब कुछ लगाने को तैयार हो जाता है। तो अगर Consumer Surplus ढूंढेंगे तो क्या आएगा, विलिंग टू पे कितना है, इन्फिनिटी है। इन्फिनिटी में से कुछ भी माइनस करवा दोगे तो इन्फिनिटी ही आएगा। तो ये तो चीज़ गलत है, Consumer Surplus इन्फिनिटी आया है इसमें, तो ये क्या होता है, गलत सा कंसेप्ट हो जाता है। कुछ ऐसी कन्वेंशनल नेसेसरी चीज़ें हैं जिनमें Consumer Surplus इन्फिनिटी है, लेकिन रियल लाइफ में ऐसा नहीं हो पाता है। और कंज्यूमर इज़ वेरी थर्स्टी। अब नेक्स्ट एग्जांपल क्या दी है, कंज्यूमर को बहुत ज़्यादा प्यास लगी है, विलिंग टू पे देखो सौ रुपये भी देने को तैयार है पानी के लिए, लेकिन बोतल उसको मिल जाती है या पानी उसको मिल जाता है एक रुपये में, तो हम ये थोड़ी कह सकते हैं कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ कंज्यूमर का सरप्लस हो गया। तो ये बहुत ज़्यादा रिडिकुलस कंसेप्ट है, हम इन चीज़ों में Consumer Surplus को नहीं ढूंढ पाते। देखो इन रियल लाइफ में क्या है, जो कन्वेंशनल नेसेसिटीज़ होती हैं वो क्या होती हैं, जो ट्रेडिशनल कस्टम्स बने हैं जैसे डॉरी सिस्टम है, वो हमें पेन देती है ना कि Consumer Surplus देती है। लेकिन Consumer Surplus यहाँ पे निकला क्या था, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी निकला था। लेकिन ये चीज़ क्या करती है, हमें पेन देती है ना कि Consumer Surplus होता है इसमें कोई। तो ये चीज़ भी उन्होंने क्या है, marshall ने बिल्कुल भी एक्सप्लेन नहीं की है।
Next thing, consumer surplus become zero. कभी कभी Consumer Surplus कहते हैं zero हो सकता है, ये भी marshall ने अप्रोच को नहीं बताया है। सपोज करो जो इनकम है कंज्यूमर की वो क्या है, रुपीज़ हंड्रेड है, और वो क्या करना चाहता है, he want to spend rupees forty on apples. Apples पे चालीस रुपये ना वो रख लेता है कि ये मुझे चालीस रुपये एप्पल पे स्पेंड करवाने हैं। And he spend rupees sixty on other goods. साठ रुपये क्या है उसने अदर गुड्स पे करवा दिए, ये साठ रुपये माइनस कराएंगे फोर्टी आएंगे, और फोर्टी के फोर्टी रुपीज़ के उसने एप्पल्स ले लिए, तो कंज्यूमर के पास बचा कुछ नहीं, जो पैसा था वो सारा का सारा लग गया है, तो Consumer Surplus क्या आया है, zero आया है। तो मतलब आपका कंज्यूमर का सरप्लस zero भी हो सकता है, लेकिन marshall ने इस कंसेप्ट को नहीं बताया है। नेक्स्ट है Dubious concept, मतलब नॉट श्योर, कंफ्यूजिंग कंसेप्ट है। निकलसन ने क्रिटिसाइज़ किया है इस कंसेप्ट को। marshall इसमें आपको मैं बता देती हूँ, marshall इसमें लेकर चलता था कि एक प्लेस पे क्या होगा, कंज्यूमर का सरप्लस ज़्यादा भी हो सकता है, दूसरी प्लेस पे कम हो सकता है। उसका मतलब ये है जो हमारी इनकम है एक पे थाउजेंड अगर हमारी इनकम है वो किसके इक्वल होगी, eight hundred income at the another place. इसमें अगर मैं एग्जांपल लूँ जैसे दिल्ली है तो क्या होता है उसमें हमें फैसिलिटीज़ ज़्यादा मिलती हैं या हम कह सकते हैं बहुत बड़ा एरिया होता है, तो इस एरिया में जो हज़ार रुपये है ना वो भी कम पड़ जाते हैं इनकम के, और वहीं क्या है, वहीं जो हज़ार रुपये वो आठ सौ रुपये के बराबर होते हैं किसी दूसरे सिटी में, जो हम कह सकते हैं कि वो एक बैकवर्ड एरिया है या कोई विलेजेस हैं जहाँ पे कम रेट का सामान मिलता है, इतनी महंगाई नहीं है, तो वो हज़ार रुपया में जो चीज़ें ख़रीदते हैं ना वो एक विलेज में आठ सौ रुपये की मिल जाती है। तो ये क्या मानते हैं कि जो आठ सौ वाली इनकम है वो हज़ार के इक्वल हो जाती है कहीं ना कहीं। लेकिन निकलसन ने इस कंसेप्ट को क्रिटिसाइज़ किया है। Concept lead to conclusion that income of thousand at one place equal to income of eight hundred at another place. ये बहुत ही ज़्यादा Dubious concept है। देखो हो सकता है, हम भी मानते हैं कि कहीं ना कहीं चीज़ों का जो प्राइस होता है वो कहीं कुछ कुछ शहरों में बहुत ज़्यादा होता है, कुछ में कम होता है, जब वैरायटी की प्रॉब्लम आ जाती है। ये चीज़ तो सही है, लेकिन क्या है कि नॉट श्योर, ये कंसेप्ट Dubious है, अभी के लिए हमें बहुत कंफ्यूजन है। marshall ने बिल्कुल भी इस कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर नहीं करवाया है कि कैसे हम बेस बनाकर कंज्यूमर के सरप्लस को ढूंढ सकते हैं इस कंसेप्ट को लेते हुए। इसीलिए निकलसन ने इस कंसेप्ट को क्या है क्रिटिसाइज़ किया है और वो कहते हैं इसमें कंसेप्ट में बिल्कुल भी marshall ने श्योरिटी नहीं दी है। इसी वजह से हम कह सकते हैं ये वाला जो कंसेप्ट है इनकम वाला वो कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग है, श्योर नहीं हो सकता। तो ये आपके कुछ Criticism थे, आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.